Hello friends, welcome to my TET class. Friends, आज हम देखेंगे हिंदी और हिंदी में देखने वाले हैं हम संधि। और संधि में क्या देखेंगे? व्यंजन एवं विसर्ग संधि। संधि में हम स्वर संधि देख चुके हैं और आज हम जो देखने वाले हैं व्यंजन संधि देखेंगे। टाइम मिला तो विसर्ग संधि को कंप्लीट करेंगे, अन्यथा विसर्ग संधि हमारी अगली वीडियो बनेगी। तो आइए स्टार्ट करते हैं। और एक बात बताऊं कि अगर हम ये संधियां कंप्लीट कर लेते हैं तो मात्र दो या तीन टॉपिक ही हमारे बचते हैं जो आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग है। और इसके अलावा उसके बाद हमारे अभ्यास कार्य चलेंगे। और अभी जो वीडियो चल रही है इसमें हमने लास्ट में कुछ शब्द लिए हैं जो अभ्यास के थ्रू आएंगे आपके। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो, देखते हैं व्यंजन संधि। स्वर क्या था? स्वर संधि में था स्वर, स्वर का स्वरों से मेल हो रहा था, लेकिन व्यंजन संधि में व्यंजन के साथ व्यंजन का ही मेल नहीं होगा, वरन वहां पे स्वर भी हो सकते हैं। यानी कि यहाँ पे देखते हैं हम व्यंजन से स्वर अथवा व्यंजन, यानी कि पहला वर्ण आपका व्यंजन होगा और उसके बाद स्वर या व्यंजन कोई भी हो, और इसके मेल से जो व्यंजन में विकार उत्पन्न होता है, क्योंकि जो भी विकार उत्पन्न होगा वो व्यंजन में ही होगा, और इस कारण इस संधि को हम व्यंजन संधि कहते हैं। तो देखिए यहाँ पे अगर हम कहें तो इसके बहुत सारे नियम हैं, लेकिन जो आपकी एग्जाम के नजरिए से इम्पोर्टेंट नियम है केवल हमने उन्हें ही लिए हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आपकी एक एक करके इन नियमों को। पहला है, देखिए मैंने थोड़ा गणितीय रूप में इसे लिखा है ताकि समझने में इजी हो। तो यहाँ पे देखिए अगर हम कहें व्यंजन संधि तो क च ट त प, ये आपके जो पंचवर्णीय वर्ग होते हैं उनके प्रथम अक्षर हैं। क च ट त प के बाद अगर य र ल व या कोई स्वर आए तो य र ल व आपके व्यंजन है और कोई स्वर अ आई आपके क्या है, स्वर है। यानी कि क च ट त प के बाद यदि य व र ल या कोई स्वर आए तो क को आदेश होता है किस रूप में, उसी वर्ग के तृतीय वर्ण में आदेश होता है। यानी कि क की जगह आप ग लिखेंगे, च के स्थान पर ज। देखते हैं दिक धन अंबर, तो देखिए यहाँ पे क्या है, क है, क व्यंजन है। क्यों? क्योंकि क आधा है, अगर क पूरा होता तो इसमें स्वर छिपा होता, लेकिन यहाँ पे नहीं है। और इसके बाद क्या है, अ है। तो अ को क्या है, इन दोनों के मेल से क्या होगा, क को आदेश होगा। किसका आदेश होगा, क को आदेश हो जाएगा आपका, देखिए क ख ग, ग को आदेश होगा, और ये ग अ से मिलकर ये पूरा हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर तो आधा है, वो यहाँ पे आधा है, लेकिन यहाँ पे अ से मिलकर हो जाएगा पूरा। तो क्या बन जाएगा आपका, दी, क को आदेश हुआ ग, और तो यहाँ पे हो गया ग बर, दिगंबर। अच का देखिए अच धन अंत क्या हो जाएगा आपका, च को किसको आदेश हो जाएगा, ज को आदेश होगा, यानी कि च छ ज, क्योंकि कौन सा वर्ण होगा आपका, तीसरा वर्ण होगा, इसलिए ज को आदेश होगा। ये ज अब इस अ से मिलके पूरा हो जाएगा, तो यहाँ क्या हो जाएगा, अजंत, अजंत।
ठीक है, ये अ से मिलके पूरा ज बन जाएगा। सतवाणी, तो सत तो किसको आदेश होगा? तो द को आदेश हो जाएगा। द, द यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कोई स्वर नहीं है, इसलिए यहाँ पे द आपका आधा ही रहेगा। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे? सदवाणी। अगर आगे कोई स्वर होता और आ होता तो वो उससे जुड़ जाता, लेकिन आगे कोई स्वर नहीं है, व्यंजन है जो अपने आप में पूर्ण दिखा रहा है, इसलिए ये द क्या है, आधा ही रहेगा। अगला देखिए, तो यहाँ से ये हो गए। अब दूसरा देखते हैं नियम। दूसरा नियम देखिए, क च ट त प वही वर्ण है जो अभी आपने ऊपर देखे हैं। अगर इनके बाद न या म आए तो क का पंचम वर्ण आदेश हो जाता है। किसके स्थान पर? क के ही स्थान पर पंचम वर्ण आएगा। जैसे वाक धन मय, क, क का पंचम वर्ण यहाँ पे देखिए क है, क को क्या, कौन सा आदेश हो जाएगा? क का पंचम वर्ण यानी कि अंगा का आदेश हो जाएगा। और क्या भी इसमें जुड़ेगा, क्या होगा? वा, ये क्या हो गया? ग, अंग, उच्चारण क्या होगा? वांगमय, वांगमय। जगत धन नाथ, तो किसको आदेश हो जाएगा? पंचम वर्ण को। पंचम वर्ण कौन है? त थ द ध न। तो का कौन सा आदेश हो गया? न। न किसे? जगत। अब देखिए ज ग ये है न, आधा न है और यहाँ पे कोई स्वर नहीं है जिससे वो मिल सके, तो ये आधा न आपका आधा न ही हो जाएगा और ये हम पूरा लिख देंगे, हो जाएगा जगन्नाथ। तत्, तो फिर आदेश किसको? तो का पंचम वर्ण, त थ द ध न, न को आदेश होगा, न म से नहीं जुड़ सकता, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? आधा न मय, तन्मय। यानी कि क च ट प के बाद अगर न या म हो तो उसी वर्ग का पंचम वर्ण आदेश हो जाता है इन वर्णों के स्थान पर। यानी क के जगह आप अंग, च की जगह इ, तो की जगह ड़ का इस्तेमाल करेंगे इस तरह से। ठीक है, अब तीसरे नियम पर आ जाते हैं। तीसरा नियम देखिए, ह्रस्व या दीर्घ स्वर। देखिए व्यंजन अभी हम पढ़ रहे थे तो हमने कहा था कि व्यंजन के बाद स्वर या व्यंजन का मेल हो, लेकिन यहाँ तो पहले आपका स्वर आ गया, लेकिन आया स्वर है लेकिन नीचे क्या है आपका व्यंजन है, इसलिए ये दोनों मिल रहे हैं, तो व्यंजन और स्वर मिल रहे हैं, इसलिए कौन सी संधि बनेगी? यहाँ पर भी आपका बनेगा व्यंजन संधि, क्योंकि एक स्वर और एक व्यंजन का मेल हो रहा है। ह्रस्व या दीर्घ स्वर के बाद छ आए तो छ तो वही रहेगा, लेकिन उस छ से पहले आधा च जुड़ जाता है। जैसे स्वच्छंद, तो आप देख रहे हैं स्वर है यहाँ पे, क्योंकि वह आधा नहीं है, वह पूरा है, तो इसमें अ छिपा हुआ है, तो अ यहाँ पे और ये क्या है छ, तो क्या हो, जब स्वर के बाद व्यंजन आए तो छ से पहले आधा च जुड़ जाएगा, तो यानी कि अ आधा च छ। अब इसे लिखेंगे कैसे? स्व, अब ये जो अ है हमारा व से पूरा मिलेगा, तो ये अगर स्व, ये आधा च और छंद, आधा च छंद, स्वच्छंद। ठीक, दूसरा देख लेते हैं, परिधन छेद। परि, ई है, ई के बाद छ आया है तो क्या है, ई और छ के बीच में आपका आधा च चला जाएगा तो क्या हो जाएगा, परिच्छेद। अनुच्छेद, उ के बाद छ आया, बीच में आपका च लग जाएगा तो क्या हो जाएगा, अनुच्छेद। ये नियम, यानी कि ह्रस्व दीर्घ या स्वर के बाद छ व्यंजन वर्ण आए तो छ के से पहले आधा च जुड़ जाता है और छ रहेगा, क्योंकि छ के स्थान पे नहीं कह रहा, छ से पहले कह रहा है कि आधा च जुड़ जाएगा। अगला देखते हैं चौथा, म वर्ण के बाद कोई व्यंजन वर्ण आवे, यानी कि अगर विच्छेद पे म के बाद अगर कोई व्यंजन वर्ण आता है तो म का अनुस्वार यानी कि पंचम वर्ण हो जाता है, लेकिन यहाँ पे पंचम वर्ण आप लिखेंगे नहीं, उसे अनुस्वार के रूप में देंगे। ठीक है, जैसे यहीं से आपके सुपर टेट में टेट में आए थे इस बार दो क्वेश्चंस। देखिए समधन कल्प, तो सम म, म किसको आदेश हो जाएगा, म के पंचम वर्ण को आदेश हो जाए और वो पंचम वर्ण किसमें चला जाएगा, अनुस्वार के रूप में। तो यहाँ क्या हो जाएगा, सम, क्योंकि म है लेकिन हम यहाँ पे म का उच्चारण नहीं करते, क्या हो जाएगा, कल्प। अब इसे पढ़िए, संकल्प, अंग का उच्चारण हो रहा है, म का उच्चारण नहीं हो रहा, अंग का उच्चारण हो रहा है, तो संकल्प। सम धन गम, तो क्या है, म का अनुस्वार हो जाएगा और बाकी वैसा का वैसा ही लिख देंगे, हो जाएगा संगम। अहम धन कार, तो क्या हो जाएगा, अहंकार। किम धन चित, किंचित, किंचित, इस तरह से होगा। यानी कि म के बाद कोई भी, आप देख रहे हैं म के बाद कोई भी व्यंजन वर्ण आवे तो उस म का अनुस्वार हो जाता है। अगला नियम देखते हैं, ऋषि री र और स के बाद न आवे तो न का ड़ बनेगा, यानी कि न ड़ के स्थान पर किसको आदेश हो जाएगा, ड़ को आदेश हो जाएगा। तो जैसे ऋषि री और धन न, री धन न बराबर क्या होगा, तो री तो आपका वैसा का वैसा हो गया और न किसको आदेश हो जाएगा, ड़ को आदेश हो जाएगा, तो यहाँ हो जाएगा ड़, तो क्या हो गया आपका ऋण। वही है कृष, कृष में न किसको आदेश हो जाएगा, ड़ को आदेश हो जाएगा, तो यहाँ हो जाएगा आपका कृष आधा है तो श ड़, कृष्ण। परिधन नाम, तो क्या होगा, परि, न किसको आदेश हो जाएगा, ड़ को, तो हो जाएगा परिणाम। फ्रेंड्स देखिए ये जो व्यंजन संधि ना मुश्किल नहीं है, इनके नियम मुश्किल है, लेकिन अभ्यास करेंगे तो एकदम इजी है। जैसे ऋण धन न ऋण, परिधन नाम, तो क्या आ रहा है, परिणाम आ रहा है। समधन कल्प, संकल्प आ रहा है। ये शब्द ही ऐसे हैं कि कहीं ना कहीं आपके दिमाग में वो चीज आ जाएंगे। किम धन चित, दिमाग में आ रहा है किंचित। अहम धन कार, अहंकार, ये शब्द अपने आप ही स्वतः ये वाले शब्द आपके दिमाग में बनकर उभरेंगे। आगे देखते हैं हम, अब देखिए जो व्यंजन संधियां हैं इनमें कहीं कहीं दो संधियां मिल जाएगी, जैसे राम धन अयन, तो राम म, ये क्या है, म के बाद अ आया तो कौन सी संधि बनी, ये दीर्घ संधि बनी। लेकिन हम ये नहीं लिखते, लिखते क्या है हम, रामायण, हम ये नहीं लिखते क्योंकि ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। लिखते क्या है हम, रामायण। ये ड़ को आदेश हो रहा है, ये जो न है ना, ये ड़ को आदेश हो रहा है, और किस नियम से, ये पांचवें नियम से आदेश हो रहा है। तो यहाँ क्या हो गया आपका, रामायण। तो यहाँ पे दीर्घ संधि है और कौन सी संधि है, व्यंजन संधि है। अब देखिए निह, निह में हम देखें तो विसर्ग संधि साफ साफ दिखाई दे रही है हमें, विसर्ग संधि है और उसके साथ तो यहाँ पे देखिए हम लिखेंगे क्या, निर, जो जो ये स है ना, नियम के अनुसार इसे र का आदेश होता है तो ये क्या हो जाता है, यह यहाँ र हो जाएगा, और ये जो न है वो इसी नियम से, इसी नियम से यहाँ पे र को आदेश हो जाएगा, तो यहाँ हो जाएगा निर्णय। और तो यहाँ पे कौन सी संधि हो गई इस शब्द में, विसर्ग और व्यंजन संधि। और ये पॉइंट ध्यान दीजिएगा कि ये प्रश्न बन सकता है, क्योंकि इस बार जो टीटी का लेवल है ना थोड़ा सा टाइट होने वाला है, तो ये जो दोनों शब्द है ना आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट शब्द हो जाते हैं। अब देखिए थोड़ा सा अभ्यास कर लेते हैं नियम, क्योंकि इसके अलावा बहुत सारे नियम हैं, लेकिन जो एग्जाम के नजरिए से इंपॉर्टेंट केवल वही नियम लिए गए हैं। तो यहाँ हम देखें तो आ जाता है हमारा दिक धन गज, तो क्या होगा, वहां पे पहला नियम लग रहा है तो क्या हो जाएगा आपका दिग्गज, दिग्गज। आप नियम पे मत जाइए, आप यहाँ पे ये देखिए इसको जोड़ने से वाकई में बन क्या रहा है, उत धन नति, तो क्या बन रहा है आपका, उन्नति। साफ साफ क्लियर समझ में आ रहा है। उत धन लास, तो क्या बनेगा आपका, उल्लास। सम धन गठन, तो क्या बटेगा, संगठन। किसका अनुस्वार चला जाएगा, म का अनुस्वार चला जाएगा। सत धन जन, तो यहाँ तो किसको आदेश हो जाएगा, ज को आदेश होगा, तो यहाँ क्या हो जाएगा, स ज जन, सज्जन। परिधन छेद, क्या हो जाएगा, परिच्छेद, परिच्छेद। दृश धन ता, तो क्या हो जाएगा आपका, दृष्टा। उत धन हत, तो उद्धत, उद्धत। तो ये कुछ वर्ड लिए थे अभ्यास के लिए। आपको वीडियो कैसी लगी एक बार कमेंट करके जरूर बताएं। इस वीडियो में हमने केवल व्यंजन संधि को ही कंप्लीट किया है, विसर्ग संधि हमारी अगली वीडियो में आएगी। तो फिलहाल के लिए केवल इतना। अगली वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।